शराब घोटाले में ईडी ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर लिया है। अब उनके गुरु रहे अन्ना हजारे ने इस गिरफ्तारी पर प्रतिक्रिया दी है। अन्ना हजारे ने कहा, अरविंद केजरीवाल जैसा आदमी जो मेरे साथ काम करता था, जो हम लोगों के साथ शराब के खिलाफ आवाज उठाता था, वो आज शराब नीति बना रहा है। इसका मुझे दुख हुआ, लेकिन करेंगे क्या, सत्ता के सामने कुछ नहीं कर सकते। अन्ना हजारे ने आगे कहा, आखिर अरविंद केजरीवाल को जो गिरफ्तार किया गया, जो भी हुआ वो उनकी त्रुटि से हुआ। वो गलती नहीं करते तो यह नहीं होता। कानून के तौर पर अब आगे जो होगा सो होगा, कानून सोचेगा। वहीं आपके संस्थापक सदस्यों में से एक रहे कवि कुमार विश्वास ने भी अपने पुराने साथी पर तंज कसा है। कुमार विश्वास ने गोस्वामी तुलसीदास के रामचरितमानस की इन पंक्तियों के जरिए अपनी बात रखी। कर्म प्रधान विश्व रचि राखा, जो जस कराई सो तस फल चाखा। इन पंक्तियों के जरिए कहा गया है कि जो व्यक्ति जिस प्रकार का कर्म करता है उसे वैसा ही फल मिलता है। कभी आप में रहे भाजपा नेता कपिल मिश्रा ने बताया कि कैसे वो पहले से कहते आ रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल का अंतिम ठिकाना तिहाड़ जेल में होगा और आज वही सच होता हुआ दिख रहा है। दोस्तों, 100 करोड़ घूस लेने वाली बात छोड़ दीजिए, केजरीवाल ने इतने बड़े-बड़े घोटाले किए हैं। अरविंद केजरीवाल का असली अपराध कुछ और है। यही वो व्यक्ति है जिसने इस्लामी शाहीन बाग और खालिस्तानी किसान आंदोलन को हवा दी। शाहीन बाग के बाद दंगे हुए, हिंदुओं को चुन-चुन कर मारा गया। प्रदर्शनकारी किसानों को पानी, बिजली की सुविधाएं इसी आप सरकार ने दी। यानी जिस दिल्ली ने अरविंद केजरीवाल को चुनाव से बंधक बनाने जो जो भीड़ आई, उसे केजरीवाल का पूरा समर्थन मिला। दिल्ली सरकार से पोषण मिला। कोरोना काल में यूपी बिहार के मजदूरों को सीमा पर छोड़ दिया गया, निकाल दिया गया। अब जब अरविंद केजरीवाल अरेस्टेड है, करोड़ों दिल्लीवासी खुश है, क्योंकि रोज काम पर जाने वालों को शाहीन बाग और किसान आंदोलन के कारण महीनों जो तकलीफें झेलनी पड़ी थी, उससे उन्हें मुक्ति मिली है। इसलिए तो कल रात से दिल्ली में जश्न मनाया जा रहा है, पटाखे फोड़े जा रहे हैं, आतिशबाजी हो रही है। केजरीवाल के गिरफ्तार होने से दिल्ली वाले सबसे ज्यादा खुश है इस समय। अब ये फर्जी नैरेटिव सेट करने की कोशिश करेंगे, लोकतंत्र खतरे में है, इनका कुछ नहीं हो सकता। पहले मजे करो, 9-10 समन स्किप करो। कल भी समन था, 11 बजे पूछताछ होनी थी, ईडी दफ्तर की जगह दिल्ली हाईकोर्ट पहुंच गए। हाईकोर्ट ने ईडी से सबूत मांगे, उसने दिए तो हाईकोर्ट ने कहा कि इन सबूतों को देखते हुए हम गिरफ्तारी पर रोक की गारंटी नहीं दे सकते। अगर तुम्हें गिरफ्तारी से बचना था तो अग्रिम जमानत ले लेते। कुल मिलाकर सार यह है कि लोकसभा चुनाव में अपना नैरेटिव सेट करने के लिए केजरीवाल सब कुछ कर रहे हैं। इनकी नज़र दो उनतीस पर है। इस बार पंजाब दिल्ली में सीटें पाकर यह कांग्रेस को हाशिए पर धकेल देंगे। फिर अगले चुनाव में राहुल गांधी की जगह खुद को प्रधानमंत्री पद के लिए पेश करेंगे। ऐसे में क्या कहना है आपका? कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर बताएँ। जय हिंद, जय भारत।